अजारकन के सीम रखवरदास ने जन समवाद में सीधिबात के दौरान पश्चम सिभूम के आसर फलिया गाउं के ग्रामणों से वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरीय समवाद किया सीम ने ग्रामणों से उनकी समस्याओं पर चर्चा करते हुए तुरित नेराकरण का आश्वा संदिया साथी मुख्य मंतरे ने विभागी अधिकारियों को विरन शमस्याओं के प्रसाषिंगे ताकि जन्ता की समस्या का समय पे हम समाधान कर सके यह जो पाइल गुमाने का सिस्टम इससे मुक्स चाहिए और हर अपता एजन समवाद का जोपी आपके जीले में है हर DC कम से कम दो घंटा हर सब्दा इसका आपके जीले में जो सिकायत है उसके जरूर करें ताकि हर समस्या का समाधान हो सकते जो समाधान नहीं हो सकता उसको असपश्ट जन्ता को बता देजिए कि आपके ये समस्या का समाधान नहीं हो सकते लिकिन जन्ता को हमारे कर्याना में दोडाने का काम ना करें और जमशित्पूर से बड़ी खबर जहां एक लवे मॉडल आवासीय राश्रीय कीत संगीत प्रत्योगता हुई है जहां के इंद्रे मंत्री जोहेल उराओ सुदर्शन भगत ने इसका उधगाटन किया है और मंत्री लुजी सिम्राण दे विद्धित्वराण महतो विधाय कमेन का सरदार इस मौके पर मौझूद है और टाटा आवडिक्टरियूम में इस कारिक्रम का अयोजन हुआ है इसलाम नगर में अथिक्रमन प्रभावितों को घर के लिए और इंतजार करना पड़ा सकता है निर्मान कारे के धीमिकति से काम पूरा होने में और भी समय लगने की उमीद है इसलाम नगर के विस्थापित सवाल पूछ रहे हैं कि उन्हें उनका आश्याना आखिर कब मिलेगा जनवरी में मुख्यमंत्री रगवरदास ने जब उनके आश्याने की नीव रखी थी तो एक साल की अंदर घर देने का वादा किया था लेकिन जिस कच्छुआ गती से कंस्ट्रक्शन वर्थ चल रहा है वैसे में निर्मान कार्य पूरा होने में अभी और वक्त लग सकता है ऐसे में विस्थापितों के उम्मीदें तूटती दिख रही है जो भी हुआ नतीजा आदमी बरदास करके रह लिया अब ठंडा आगी है ठंडे में भी आदमी मरेगा अब मरेगा तो उसका कौन जिमिम्मिदार है बताईए अब कितना दिन में बने काई साल में बना करके देगा काम एक दब कभी होता है कभी एक दब सोलो है साल 2011 में इसलाम नगर और अली नगर में राज के पॉल्टेक्निक कॉलेज की जमीन पर गैर कानूनी तरीके से बसे सैकडो घरों को धुस्त कर दिया गया था पिछले साल मार्च में कैबनेट ने उसी स्थान पर 444 प्रभावित परिवारों को बसाने का फैसला लिया था इसके लिए 33 करोर रुपे आवंटित किये गए लेकिन कंस्ट्रक्शन की धीमी गती नहीं विस्थापितों की उमीदे धराश्चाई कर दी पक्ष और विपक्ष इस पर आरोप प्रत्यारोप कर रहा है नियाले के आदेश पर मकान का आदेश हुआ और जब बन रहा है तो धीरे धीरे बन रहा है इसके लिए सरकार जिमेवार है कॉंग्रेस आरोप जो लगा रही है वो बेबुनियाद है अगर सरकार की नियत साफ नहीं होती और राज के मुखमंत्री मानी रगवरदास जी की नियत साफ नहीं होती तो इसे अपने कैबिनेट में लाकर करके इसे पास करकरके वहाँ काम नहीं शुरू कराते बहरहा इसलाम नगर के सैकड़ो अतिक्रमन प्रभावित परिबार पिछले आठ साल से बेहत परिशानी के जंदगी गुजारने को मजबूर है राज सरकार की ताजा पहल से उन्हें घर मिलने की उमीद तो जगी थी लेकिन निर्मान कारे में देरी के चलती ना जाने कब तक उन्हें इन्हीं हालातों में जीवन जापन करना पर सकता है नौशाद आलम न्यूजाई टीन राची